इस वीडियो को आप पूरा देखें और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Welcome to my channel. ये है मसाला फ्राई बाटी। इसको मैंने घर पर बनाया है बहुत ही इजी तरीके से और एकदम सरल तरीके से। ये मार्केट से जो हम कुछ ख़रीद कर लेके आते हैं ना, उनसे तो सौ या लाख गुना बेहतर और स्वादिष्ट होता है। चलिए मैं इसकी रेसिपी शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैंने गेहूँ का आटा लिया है और गेहूँ का आटा मैंने थोड़ा बड़ा बड़ा या थोड़ा बरबरा लिया है। फिर मैंने उसमें ऐड की है थोड़ी सी सूजी और एक कटोरी बेसन और एक कटोरी बेसन ऐड करने के बाद एक चम्मच हींग और एक चम्मच नमक नमक अपने स्वाद अनुसार, फिर एक चम्मच हल्दी और फिर उसमें एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन ऐड करने के बाद उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मीठा सोडा और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे पूरे मसाले को आटे के अंदर। बेसन, सूजी सब मिक्स हो जाएगा। फिर इसमें मैं ऐड करूँगा पानी। पानी ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगा थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। ऑयल से ये बहुत ही अच्छा और एकदम सॉफ्ट बनेगा। और फिर मैं इसको एकदम आटे की तरह गोंद कर तैयार कर लूँगा। इसको एकदम आटे की तरह गोंद कर तैयार करना है कुछ इस प्रकार। फिर मैं इसको एक साइड में रख दूँगा और गैस ऑन करूँगा। फिर उस पर रखूँगा एक कढ़ाई। कढ़ाई में ऐड करूँगा पानी। पानी ऐड करने के बाद मैं उस पानी को करूँगा बॉईल, क्योंकि मैं अब इसमें आलू बॉईल करूँगा। पानी बॉईल होने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगा छिले हुए दो कटिंग किए हुए आलू, ताकि जल्दी से बॉईल हो जाए। और आलू बॉईल होने के बाद मैं आलूओं को निकाल लूँगा बाहर झारे की सहायता से। और बाहर निकालने के बाद उनको करूँगा मैं ठंडा। ठंडा होने के बाद मैं इनको मैशर द्वारा मैश कर लूँगा और सभी आलूओं को मैं अच्छे से मैश करके तैयार करूँगा। कुछ इस प्रकार मैं सभी आलू को मैश कर लूँगा। फिर मैं एक कढ़ाई लूँगा, कढ़ाई में ऑयल लूँगा और उसमें जीरे का और राई का झोंका लगाऊँगा। झोंका लगाने के बाद मैं उसको पलटे की सहायता से थोड़ा मिला लूँगा। फिर मैं इसमें ऐड करूँगा कटिंग की हुई हरी मिर्च और हरी मिर्च को थोड़ी देर पकाऊँगा। हरी मिर्च थोड़ी देर पकने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगा, थोड़ी देर पकाना हरी मिर्च को तीन चार मिनट तक। फिर मैं इसमें ऐड करूँगा आधा चम्मच हल्दी और थोड़ी देर इसको और पका लूँगा तीन चार मिनट तक। फिर मैं इसमें ऐड करूँगा एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच नमक और इस मसाले को एक दो मिनट तक पका लूँगा। ये मसाला पकने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगा मैश किए हुए आलू और मैं इस आलू का एक टेस्टी व स्वादिष्ट मसाला बनाकर तैयार करूँगा, जो मैं अपनी मसाला बाटी में, फ्राई मसाला बाटी में ऐड करूँगा। फिर मैं इसमें ऐड करूँगा एक चम्मच अमचूर और थोड़ी सी काली मिर्च और सौंठ।
फिर मैं इसको मिक्स कर लूँगा अच्छे से, ताकि मसाले में पूरे में मिल जाए। और कुछ इस प्रकार मेरा आलू का मसाला तैयार होगा। टेस्टी टेस्टी, स्वादिष्ट स्वादिष्ट, खाने में भी लाजवाब है ये। इसको आप बनाओ घर पर, खाओ। और फिर मैं एक थाली में या एक प्लेट में बाहर निकाल लूँगा। और ये बहुत शानदार व टेस्टी मसाला बन जाएगा। फिर मैं इसकी छोटी छोटी बॉल्स या गोली बनाकर इस प्रकार तैयार करूँगा। फिर मैं बाटी का जो आटा तैयार किया था उसको मैं कुछ इस प्रकार सेप करूँगा। फिर मैं उसमें गोलियों को, मसाले की गोली को, बॉल्स को कवर कर लूँगा कुछ इस प्रकार, आप देख सकते हो। और ऐसे ऐसे करके मैं सभी अपनी मसाला बाटी में ये जो मैंने मसाला बनाया है उसकी गोली को कवर कर लूँगा कुछ इस प्रकार कचौरी की तरह। और सभी को मैं कवर करने के बाद इनकी बड़ी बड़ी बॉल्स बनाकर तैयार करूँगा। फिर बॉल्स बनने के बाद मैं कुछ इस प्रकार कचौरी की तरह इन सभी को शेप दे दूँगा, ये देख सकते हो आप। और एक एक करके मैं सभी बॉल्स को कचौरी की तरह शेप दे दूँगा। ज़्यादा पतला नहीं करना है, कुछ इस प्रकार आप देख सकते हो। और सभी मैं इसी प्रकार तैयार करूँगा। फिर मैं एक कढ़ाई लूँगा और कढ़ाई में पानी ऐड करूँगा और उस पानी को मैं बॉईल करूँगा। पानी बॉईल होने के बाद मैंने जो ये बाटी तैयार की थी वो सभी बाटी इसमें ऐड करूँगा, क्योंकि इस बाटी को हम बॉईल करेंगे। ये बहुत आसान है और टेस्टी बनेगी, आप घर पर बनाना। फिर देखो आप पलटे की सहायता से इसको मिला लेंगे ताकि कढ़ाई में नीचे लगे ना। फिर बॉईल होने के बाद अच्छी तरीके से हम झारे की सहायता से इन सभी को एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। ये देखो आप कुछ इस प्रकार हम सभी को एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे और इनको बाहर निकालने के बाद इनको होने देंगे हम ठंडा 10-15 मिनट तक, उससे ज़्यादा भी ठंडा कर सकते हो। फिर ठंडा होने के बाद हम इनकी चार साइज़ में कटिंग कर देंगे। ये देख सकते हो आप, इसी प्रकार हम छोटे-छोटे कटिंग कर देंगे। और फिर सभी बाटियों को हम कुछ इस प्रकार कटिंग करके तैयार करेंगे। फिर एक कढ़ाई लेंगे और उस कढ़ाई में दूध शुद्ध व देसी घी, एकदम ताज़ा घी गरम करेंगे और बाटियों को कुछ इस प्रकार फ्राई करेंगे। और ये हमारी फ्राई मसाला बाटी कुछ इस प्रकार तैयार होगी। इस प्रकार हम फ्राई करेंगे इन सभी को। और तेज़ आंच में इनको फ्राई करना है, धीमी आंच में फ्राई नहीं करना है। ये देखो, फिर हम पलटे की सहायता से अलट पलट करके इनको सभी ओर से पका लेंगे ताकि ये बिल्कुल कच्ची ना रहे, अंदर से बाहर से सब अच्छी तरीके से पक जाए। फिर पकने के बाद हम झारे की सहायता से इन सभी को अच्छी तरीके से पकने के बाद झारे की सहायता से इन सभी को हम बाहर निकाल लेंगे एक बर्तन में। और मैं कुछ इस प्रकार सभी बाटी को फ्राई करके एक बर्तन में बाहर निकालूंगा और ये टेस्टी स्वादिष्ट बाटी बनकर मेरी तैयार होगी। ऐसे समझ लो आप, ये इतनी शानदार बाटी है, इसको आप बिना दाल बिना मिर्ची के खा सकते हो। फिर मैं इसमें देसी घी, कच्चा घी ऐड करूँगा, जिससे इसका स्वाद का लेवल जो और भी ज़्यादा हो जाएगा।
अब भाई साहब ये बताओ, ये मार्केट से जो हम लेकर ख़रीद कर आते हैं कचरा, उनसे तो ये सौ गुना बेहतर है ना। तो घर पर बनाकर खाओ ना आप। ये देखो बाटी कितनी शानदार तैयार हुई है और ये दही, हरी मिर्च, बाटी, ये पूरी प्लेट मैंने बना दी है। आपके लिए मैं पार्सल कर रहा हूँ, आपको ये पूरा खाना है और कमेंट करके बताना है कैसा बना मेरा वीडियो, सब्सक्राइब भी करना है।